Hello guys, this is me Shilpa Srivastava और आज मैं आ गई हूँ HP के लॉन्च इवेंट पर, जहां पर कंपनी ने अपने 4 लैपटॉप्स को लॉन्च किया है। इनमें HP 14, HP 15, HP Pavilion X360 2-in-1 और HP Pavilion Plus 14 laptop शामिल है। इनकी कीमत थर्टी नाइन थाउजेंड ट्रिपल नाइन रुपये से शुरू होकर eighty one thousand triple nine तक जाती है। ये सारी शुरुआती कीमतें हैं, जैसे जैसे वेरिएंट्स बढ़ते जाएंगे इनकी कीमत भी बढ़ती जाएगी। अब इनका फर्स्ट लुक कैसा है, इन्हें कैसा बनाया गया है, डिज़ाइन कैसा है, फीचर्स कैसे हैं और लॉन्च इवेंट में क्या कुछ हुआ, ये सब आज मैं आपको दिखाने जा रही हूँ अपने इस वीडियो में, तो स्टे ट्यून्ड विद अस।
HP ने जो 4 नए लैपटॉप लॉन्च किए हैं उसमें जो सबसे सस्ता है, मतलब कि जो बजट लैपटॉप है, वो है HP 14। 14 इंच की स्क्रीन के साथ आता है, 1.4 केजी इसका वेट है। इसमें कंपनी ने मैनुअल शटर दिया है, यानी कि अगर आपको ये लगता है कि आपके लैपटॉप के कैमरे के ज़रिए कोई आप पर नज़र रख रहा है तो आप इसका कैमरा बंद कर सकते हैं और आपकी परेशानी भी दूर हो जाएगी। इसके साथ ही इसमें वाईफाई 6 दिया गया है और एफ एच डी कैमरा दिया गया है। इसके अलावा नॉइज़ हटाने के लिए, यानी कि नॉइज़ रिडक्शन वाले फीचर्स भी इसमें दिए गए हैं, जिससे आपको साउंड क्वालिटी बेटर मिलेगी। कीमत की बात करें तो HP 14 का जो स्टार्टिंग प्राइस है वो थर्टी नाइन थाउजेंड ट्रिपल नाइन है। HP 15 का भी जो डिज़ाइन है वो HP के नॉर्मल लैपटॉप्स की तरह है, बहुत ज़्यादा अलग कुछ कंपनी ने नहीं किया है। HP 15 का जो वज़न है वो 1.6 किलोग्राम है। इसमें भी मैनुअल शटर डोर दिया गया है जो प्राइवेसी के लिए बहुत काम आ सकता है। इसके साथ ही वाईफाई 6 दिया गया है फास्टर कनेक्टिविटी के लिए, एफ एच डी कैमरा दिया गया है। इसमें बेहतर वीडियो और साउंड क्वालिटी दी गई है। इसका जो स्टार्टिंग प्राइस है वो 48,000 से ज़्यादा है। HP Pavilion Plus 14 की अगर हम बात करें तो इसमें जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसका डिज़ाइन कंपनी ने उसी की तरह बनाया, बहुत ज़्यादा अलग तो कंपनी ने नहीं किया है, लेकिन इसके फीचर्स कंपनी ने काफ़ी अच्छे दिए हैं। इसमें आपको आई सेफ सर्टिफाइड और ओ एल ई डी डिस्प्ले मिलेगा। इसके साथ ही क्लियर विजुअल्स आपको इसमें दिखाई देंगे। कंपनी का दावा है कि इसका डिस्प्ले काफ़ी दमदार है, मल्टी टच है, इसमें मोबाइल प्रोडक्टिविटी आपको बहुत अच्छी मिलेगी। 13 जनरेशन इंटेल कोर प्रोसेसर दिया गया है, डी डी आर फाइव इसमें रैम दी गई है। इसमें आपको काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस मिलने वाली है, ऐसा कंपनी ने दावा किया है। High resolution H P true vision five M P camera दिया गया है। इसमें भी आपको मैनुअल कैमरा शटर दिया गया है प्राइवेसी के लिए। मुझे लगता है कि कंपनी का ये फीचर अपने इस सीरीज़ में देना काफ़ी अच्छा साबित हो सकता है। इसके अलावा कंपनी ने इसे बहुत सारे पोर्ट्स दिए हैं, मल्टीपल पोर्ट्स हैं, जिससे आप मल्टीटास्किंग ईजिली कर पाएंगे, आप बहुत सारे डिवाइसेस को इससे कनेक्ट कर पाएंगे। HP Pavilion Plus 14 की अगर हम कीमत की बात करें तो इससे eighty one thousand triple nine rupees की स्टार्टिंग कीमत में खरीदा जा सकता है। HP Pavilion X360 का जो स्टार्टिंग प्राइस है वो fifty seven thousand triple nine है। इसमें भी आपको प्लस 14 जैसे फीचर्स मिलेंगे, बहुत ही दमदार फीचर्स है और इसका एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा होने वाला है। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि इसे आप 360 डिग्री घुमा सकते हैं, इसे आप टैबलेट की तरह भी यूज़ कर सकते हैं और इसे आप लैपटॉप की तरह भी यूज़ करते हैं, जैसा भी आप चाहें। बहुत ईजी टू हैंडल है, कहीं भी ईजिली कैरी कर सकते हैं आप। इसके अलावा इसमें भी मैनुअल कैमरा शटर दिया गया है, मल्टीपल पोर्ट्स दिए गए हैं, high resolution true vision camera दिया गया है, फाइव एम पी का कैमरा है, 13 जनरेशन इंटेल कोर प्रोसेसर दिया गया है, मल्टी टच फीचर दिया गया है और ओ एल डी डिस्प्ले दी गई है।
तो आपने चारों लैपटॉप देख लिए हैं, फीचर्स आपको पता चल गए हैं, फर्स्ट लुक आपने देख लिया है, डिज़ाइन कैसा है ये भी पता चल गया है। आपको ये लैपटॉप्स कैसे लगे हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इसके साथ ही अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाना।